नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी, आप लोग मन लगा के पढ़ रहे होंगे। दोस्तों आज आप लोगों की reasoning की क्लास है और reasoning की क्लास में एक हम बहुत ही महत्वपूर्ण आप लोगों को चैप्टर पढ़ाने वाले हैं जिसका नाम है Venn डायग्राम, यानी कि वेन आरेख। दोस्तों आप कोई भी एग्जाम देंगे तो आपके एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन हमेशा देखने को मिलेंगे। तो आप लोगों को आज की क्लास में हम कुछ तरीका बताएंगे, कुछ आप लोगों को सोचने का तरीका बताएंगे कि कैसे आप सोचेंगे कि सही Venn डायग्राम को कैसे पहचानें कि जो शब्द दिया गया है उसका सही Venn डायग्राम क्या है। तो आज की आप लोगों की ये क्लास रिकॉर्डिंग है, तो आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से देखिएगा। सारे प्रश्नों को आप लोग नोट भी करेंगे क्योंकि सारे क्वेश्चन आज की जो भी क्लास में हम लिए हैं सिलेक्टेड क्वेश्चन है, जिस टाइप के क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में मिलते हैं उस टाइप के क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। सारे बच्चे देखेंगे, अच्छे से देखेंगे। चलिए आप लोगों को एक चीज और बता देते हैं, Venn डायग्राम यानी वेन आरेख। वेन आरेख के प्रश्नों को सॉल्व करना बहुत ही आसान है। बस ये क्या है, मामूली आपको बस सोच पे आपके आधारित है कि आप की शब्दों के बारे में क्या सोचते हैं। कहने का मतलब है अगर शब्दों का ज्ञान आपको पता है कि अगर बोल रहा है टेबल बोल रहा है, कुर्सी बोल रहा है, फर्नीचर बोल रहा है, तो इनके बारे में अगर आपको नॉलेज है कि ये किसके अंतर्गत आते हैं, क्या चीजें हैं, अगर शब्द के बारे में जानकारी है तो आप प्रश्नों को आराम से सॉल्व कर लेंगे। मतलब सिंपल सी बात बोले तो ये बौद्धिक थोड़ी सी आपकी अगर जानकारी है, समझ है, तो आप प्रश्न को बड़ा आराम से और सही से करेंगे। ठीक है, तो उसमें आप लोगों को लॉजिक क्या लगाना है, कैसे सॉल्व करना है, इसके बारे में हम बात करते हैं। चलिए देखिए क्वेश्चन हम आप लोगों के सामने ला रहे हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, पहले आप लोग पढ़िए एक बार ध्यान से, फिर हम आप लोगों को बता रहे हैं कैसे सॉल्व करना है। सारे क्वेश्चन देखिएगा, कहीं पे भी डाउट एक भी परसेंट का नहीं होने वाला है। ठीक है, पहला ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में भी पूछा गया है, कुछ नहीं करना है, बस समझना है। देखिएगा, वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। किसके बीच? मिनट, दिन, महीने। तो अब आप इन शब्दों के बारे में आपके मन में कुछ विचार होगा कि मिनट किसे कहा जाता है, दिन किसे कहा जाता है, महीना किसे कहा जाता है। अगर इनको आप अलग अलग समझ सकते हैं तो आप आंसर दे सकते हैं। तो अगर आप देखें, बोले मिनट तो बोलेंगे मिनट होता है एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, घड़ी में मिनट होता है और साठ मिनट में एक घंटा हो जाता है। फिर बोलेंगे कि उसके बाद से एक घंटा साठ मिनट में हो जाएगा, फिर चौबीस घंटा में क्या हो जाएगा, एक दिन हो जाएगा, और फिर उसके बाद से महीना, कई दिनों को मिला के महीना बनता है। यानी बोले तो मिनटों को मिला के घंटा, घंटा को मिला के दिन, दिन को मिला के महीना, 28 दिन, 29 दिन, 30 दिन, 31 दिन का क्या हो जाता है, महीना हो जाता है। तो अगर हम छोटा बात करें तो मिनट छोटा है, उसके बाद से बात करें तो दिन हो जाएगा, उसके बाद बात करें तो महीना होगा।
तो इसको हम प्रदर्शित कैसे करेंगे? देखिए आप लोग प्रदर्शित कैसे करेंगे, आप इसमें कैसे भी कर सकते हैं। एक बड़ा सर्कल बना लीजिए महीना का, क्योंकि महीना क्या होगा, बड़ा होगा, और महीने के अंतर्गत क्या आएगा, दिन। महीने के अंतर्गत क्या होगा, दिन, दिन, और दिन के अंतर्गत क्या होगा, समय, यानी कि मिनट। ये मिनट क्या होगा, देखिए छोटा हो गया, यानी बीच में चला जाएगा। इसका Venn डायग्राम कैसे बनेगा, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? नहीं क्लियर है तो एक बार और देखिए। देखिए मिनट सबसे छोटा है, मिनट क्या होगा, मिनट किसका पार्ट है, ये दिन का पार्ट है, दिन किसका है, महीने का। तो देखा जाए तो आप इसे करेंगे महीने के अंतर्गत क्या रखेंगे, महीने के अंदर ही दिन आएगा। अगर मैं बोलूं एक महीना तो आप बोलेंगे, आपके मन में आएगा कि ये जुलाई चल रहा है, अगस्त चल रहा है, सितंबर चल रहा है, तो इकतीस तीस का ये दिन होगा, यानी इसमें इकतीस तीस दिन होंगे। अगर मैं बोलूं एक दिन तो आप बोलेंगे चौबीस घंटा, मैं बोलूं एक घंटा तो आप बोलेंगे, आप सोचेंगे कि ये मिनट की बात हो रही है, साठ मिनट। मैं बोलूं तीस मिनट तो आप समझ रहे हैं, एक मिनट बोलूं तो आप सेकंड भी समझ सकते हैं, समझ रहे हैं। तो यानी सबसे जो छोटा है वो क्या होगा, यानी सबसे बड़ा करेंगे क्या, ध्यान ध्यान देखिए महीना, और महीने के अंतर्गत रखेंगे क्या, दिन, और दिन के अंतर्गत मिनट। बस Venn डायग्राम क्लियर है, ठीक है। चलिए ऐसे ही क्वेश्चन हम आपको समझा रहे हैं, अभी सारे लॉजिक क्लियर हो जाएंगे और आप लोग एकदम सही देने लगेंगे। ऑप्शन नंबर बी क्यों नहीं होगा? बी अगर आप देख रहे हैं तो कुछ दिन महीना होता है, ऐसा तो है नहीं, या कुछ मिनट दिन होते हैं, ऐसा तो है नहीं, ये नहीं, ठीक है। इसका Venn डायग्राम ये बनेगा। ऑप्शन नंबर ए भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा। आगे अभी पूरा क्लियर होगा जब सारे क्वेश्चन आप देख लेंगे, फिर कभी आप उसके बाद से बुक से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपके लिए आसान चीजें हो जाएंगी। देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरा है, वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। कार, लकड़ी और चूहा। क्या बोला है? कार, लकड़ी, चूहा। कार आप लोगों ने देखा होगा, कार, टाटा की कार, महिंद्रा की कार, ये सब कार देखे हैं आप लोगों ने। लकड़ी भी देखा होगा, लकड़ी, लकड़ी तो पता है ना, लकड़ी, आम का लकड़ी, जामुन का लकड़ी, ठीक है, पीपल का लकड़ी, लकड़ी जो होता है इससे भी परिचित है। चूहा, चूहा तो आप लोग देखे होंगे घरों में जो रहते हैं माउस, ठीक है, तो चूहा को भी देखें। तो अब आपको यह सोचना है क्या कार का संबंध कोई लकड़ी से है? क्या कार और लकड़ी आपस में रिलेट कर रहे हैं, इनका एक दूसरे से संबंध है? तो बोलेंगे नहीं, कार दूसरी चीज होती है, लकड़ी दूसरी चीज होती है। क्या कार का संबंध चूहा से है? नहीं, कार दूसरी चीज है, चूहा दूसरी चीज है। क्या लकड़ी और चूहा का आपस में कोई संबंध है? नहीं, लकड़ी दूसरी चीज है, चूहा दूसरी चीज है। मतलब देखा जाए तो ये जितने भी यहां पे शब्द दिए गए जो तीन, कार, लकड़ी, चूहा, ये तीनों अलग अलग चीजें हैं, ये एक दूसरे से रिलेट नहीं कर रहा है, ये एक दूसरे से रिलेट कर रहा है नहीं कर रहा है। तो हम क्या बोलेंगे, कार अलग चीज है, लकड़ी अलग चीज है, चूहा क्या है, अलग चीज है, यानी अलग अलग इसका Venn डायग्राम बनेगा और ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। तो अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर आ, कौन सी चीजें होंगी जो एक दूसरे को रिलेट करेंगी। तो अगर मैं बोलूं पुरुष पिता, मैं आपके सामने एग्जाम्पल के तौर पे एक शब्द रख दूं, पुरुष पिता महिला, क्या रख दूं? देखिए अगर मैं रख दूं आपके सामने पुरुष, ध्यान दीजिए, पुरुष, फिर रख दूं क्या, पिता, और फिर रख दे क्या, महिला, ठीक है। ये अगर हम आपके सामने रख दे, इसका Venn डायग्राम बोले तो आप बोलेंगे कि पिता, पिता क्या होते हैं? मान लीजिए हम लोगों के या आपके, मान लीजिए आपके पिताजी हैं, ठीक है, पिता है, किसी के भी पिताजी हैं, ठीक है, पिताजी हैं वो क्या है, पुरुष है कि महिला है? पुरुष है। जितने भी पिता हैं वो पुरुष है। यानी कहने का मतलब है जो सर्कल होगा ये पुरुष का एक सर्कल बनाएंगे, इसके अंतर्गत पिता, सभी के सभी पिता पुरुष हैं। अब महिला की बात करें तो पिता महिला हो सकता है, पिता महिला होंगे नहीं, पुरुष महिला होगा नहीं, पुरुष महिला अलग अलग चीज है तो महिला को अलग, यानी ये एक दूसरे से रिलेट कर रहे हैं। कौन कौन, देखिएगा, पुरुष और पिता, ठीक है। यानी अलग अलग आप लोगों को समझना है और एक दूसरे से रिलेट कैसे कर रहे हैं ये भी चीजें समझना है। तो ये एक दूसरे को रिलेट कर रहे हैं, लेकिन यहां पे क्या है, कार, लकड़ी, चूहा, ये अलग अलग बातें बोल रही है, इसलिए अलग हो गया। समझ में आ गया। चलिए अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं, आगे चलेंगे तो सारे क्वेश्चन आपके क्लियर हो जाएंगे, एक भी डाउट नहीं रहेगा। चलिए देखिएगा, question number three, most important question है, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच का संबंध सही निरूपण करता है। क्या है? पक्षी है, तोता है, चमगादड़ है। पक्षी है, तोता है, चमगादड़। ये क्वेश्चन है दोस्तों, एक बार नहीं एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है और हमेशा पूछा जाता है। क्यों? क्योंकि बच्चे आंसर गलत देते हैं, हमेशा गलत देते हैं, नहीं समझ पाते इस वजह से गलत देते हैं। तो आप समझ लीजिए, गलत आप बिल्कुल भी मत करिएगा। देखिए अब यहां से अब आप रिलेट करेंगे, पक्षी, पक्षी आप सभी को पता होगा पक्षी, ठीक है, पक्षियां उड़ती हैं, आप लोग देखे होंगे। तोता हो गया, तोता पक्षी है, कौवा हो गया, आ, कबूतर हो गया, मैना हो गई, गौरैया हो गई, बुलबुल हो गई, ये सब पक्षी हैं, पक्षी के अंतर्गत ही तो आ रहे हैं। मुर्गी हो गई, ठीक है, ये सब पक्षी है। अब देखिए तोता तो बोलेंगे पक्षी है, चमगादड़, अब आप बहुत से बच्चों के दिमाग में आ जाता है चमगादड़ को भी उड़ते हुए देखे हुए, चमगादड़ को आप लोग सारे बच्चे देखे हैं, लेकिन ये जरूरी नहीं कि प्रत्येक चीज उड़ने वाली जो होंगी या उड़ने वाला कोई जीव हो वो पक्षी के अंतर्गत ही आए, ऐसा नहीं है, ठीक है। उड़ रहा है, उड़ रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि पक्षी, नहीं। चमगादड़ जो होता है ना, ये किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं? ये स्तनपायी प्रजाति के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। हाँ, ये पक्षी के अंतर्गत नहीं आएंगे। कहने का मतलब है एक हम सर्कल बनाएंगे पक्षी, और पक्षी के अंतर्गत रखेंगे क्या, तोता को, क्योंकि सभी तोता जो है वो पक्षी है। चमगादड़ पक्षी नहीं होता है। चमगादड़ को क्या करेंगे, अलग रखेंगे। चमगादड़ को क्या करेंगे, अलग रखेंगे। यानी Venn डायग्राम क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। चलिए आगे अभी और क्वेश्चन करा रहे हैं और क्लियर होगा अच्छे से। ये देखिए क्वेश्चन नंबर फोर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। पुरुष पिता एडवोकेट, पुरुष पिता एडवोकेट। अभी हम आप लोगों को बताएं क्या बताए, पिता और पुरुष के बीच क्या संबंध है? पुरुष और पिता के बीच क्या संबंध है? पिताजी हैं तो पुरुष होंगे, यानी पुरुष के अंतर्गत आएंगे पिता। सभी पिता पुरुष है या कुछ? सभी। यानी सिंपल भाषा में अगर हम बोले तो इससे पहले तो विचार कर लीजिए, ये पुरुष पिताजी हैं, पुरुष के अंतर्गत आएंगे। एडवोकेट, एडवोकेट कौन होता है? एडवोकेट पुरुष होते हैं? हाँ होते हैं। पिताजी क्या एडवोकेट हो सकते हैं? बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिनके पिताजी एडवोकेट होंगे, यानी वकील होंगे, और बहुत से लोगों के नहीं होंगे। क्या सभी एडवोकेट पुरुष ही होते हैं या सभी पिता ही होते हैं? ऐसा नहीं है। तो इसको Venn डायग्राम से कैसे प्रदर्शित करेंगे? एक हम सर्कल बनाएंगे किसका बताइएगा, हम बता दिए किसका, पुरुष का। और पुरुष के अंतर क्या क्या आएंगे? पिता। जितने भी पिता है सभी के सभी पिता। ये ना सोचिएगा ना कि इसको हम ऐसे कर दे पुरुष के अंतर्गत पिता, ऐसे नहीं काटना है। ये नहीं कि आधा पुरुष पिता है आधा पुरुष नहीं है। ध्यान दीजिए, जितने भी पिता है वो पुरुष है। और पिता में सारे पिता क्या एडवोकेट होते हैं? नहीं, कुछ पिता एडवोकेट होते हैं, हाँ होते हैं, कुछ पुरुष भी एडवोकेट होते हैं। तो कहने का मतलब है यहां पे एडवोकेट बनाएंगे, कुछ पिता एडवोकेट। तो ऐसा आप देखिए Venn डायग्राम किस ऑप्शन में देखेंगे, ऑप्शन नंबर डी में। तो आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। इन सारे प्रश्नों को समझते हुए चलिए, नोट करते हुए चलिए, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक बार आप लोग अच्छे से समझ लेंगे, पढ़ लेंगे, फिर आप लोगों को Venn डायग्राम में कभी दिक्कत नहीं होगी। बस करना क्या है, ये जो शब्द दिया गया है ना, इन्हीं शब्दों पे आपको विचार करना है। विचार कर रहे हैं तो आंसर आएगा, ठीक है, बस यही चीज करना है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चले। क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे फोर, सॉरी फोर हो गया, फाइव, फाइव क्वेश्चन नंबर फाइव हम आपको बता दें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। और ऐसे जो पैटर्न है ना ये पूछने का, इस पे हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। सिक्किम, मणिपुर, इम्फाल। अब आपको विचार करना है, अब तो आप सिक्किम का भी नाम सुने होंगे सारे बच्चे, मणिपुर का भी सुने हैं, इम्फाल का भी सुने हैं। अब आपको थोड़ा सा सोचना है कि इनमें से कौन एक दूसरे से संबंधित है। आप बोलेंगे ये सब भारत में ही है, तो ये नहीं बोलना है कि भारत में ही है। आप ये देखेंगे क्या सिक्किम मणिपुर का आपस में कोई संबंध है, या सिक्किम इम्फाल का कोई संबंध है, या मणिपुर इम्फाल का कोई संबंध है। ऐसा आप सोचिए, सोचिए, जब सोचेंगे तभी आपको पता चलेगा। अगर जानकारी इसके बारे में इन सब, अगर इन शहर के बारे में और इनके बारे में अगर आपको जानकारी नहीं है, सिक्किम के बारे में जानकारी नहीं है, मणिपुर इम्फाल के बारे में जानकारी अगर नहीं है आपको, तो आंसर आप बिल्कुल भी नहीं दे पाएंगे, और आंसर देंगे तो गलत होगा, ठीक है। तुक्का लगा सकते हैं, तो तुक्का लगाने की जरूरत नहीं है। सबसे आसान तरीका आपको बता रहे हैं, Venn डायग्राम के प्रश्न सॉल्व करना है तो दो चार चीजें आपको याद रखना है, जिसमें क्या है आपको याद रखना है राज्य और राजधानी। जितने भी भारत में राज्य हैं सभी राज्य और उनकी राजधानियां आप याद कर लीजिए।
भारत की जो पड़ोसी देश है, चर्चित देश है, जो देश है, उनकी राजधानियां याद कर लीजिए, उनकी मुद्राएं याद कर लीजिए, समझ रहे हैं? तो ये सारी चीजें आपको याद है तो प्रश्न आराम से आंसर देंगे। देखिए यहां पे अगर आपको पता है तो मणिपुर की राजधानी होती है इंफाल, तो मणिपुर के अंदर ही तो इंफाल आएगी। अगर मैं बोलूं उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, तो लखनऊ यूपी में है या यूपी से बाहर है, बताइए। अगर मैं बोलूं बिहार की राजधानी पटना है, तो पटना क्या है, बिहार में है या बिहार से बाहर है? पटना बिहार में ही है, लखनऊ उत्तर प्रदेश में ही है। ऐसे ही मणिपुर के अंतर्गत क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा सारे बच्चे, देखिए मणिपुर के अंदर क्या आएगा, इंफाल राजधानी। सिक्किम, सिक्किम एक अलग राज्य है, सिक्किम अलग राज्य है, मणिपुर से इसका कोई संबंध नहीं है, तो क्या हो जाएगा, सिक्किम अलग हो जाएगा। सिक्किम की राजधानी गंगटोक। ऐसे आपको क्या करना है, याद रखना है। अगर यहां दे देता सिक्किम, गंगटोक, गंग, गंगटोक और मणिपुर, तो क्या करते, तो गंगटोक को ऐसे रखते, ऐसे ही डायग्राम बनता। एक क्या दे देता है ना, एक राज्य और उसकी राजधानी दे देता है, एक अन्य अन्य राज्य दे देता है। क्वेश्चन कहने का मतलब इस टाइप का होता है। जब आपको पता रहेगा तो आप तुरंत आंसर दे लेंगे। तो ऐसा किस ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, मणिपुर के अंतर्गत इंफाल और ये सिक्किम अलग। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे प्रश्नों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। किसी भी क्वेश्चन में आपको अगर डाउट है, नहीं समझ में आ रहा होगा, नीचे कमेंट कर दीजिएगा, लाइव क्लास में हम उस क्वेश्चन को दोबारा समझा देंगे। टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, अच्छे से समझते हुए चलिए। क्लास अच्छा लग रहा है तो सारे बच्चे आज की क्लास को लाइक भी कर देंगे। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए, मन लगा के पढ़िए। आप लोगों के लिए, आप लोगों के आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस SSC MAKER के हम लोग ऐप पे भी चला रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, देखते हैं इसका आंसर आप लोग आ, सोच पा रहे हैं कि नहीं। अगर सोच पा रहे हैं तो मन में आंसर दबा के रखिए, अभी हम बता रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। क्या है? दिल्ली है, श्रीलंका है, एशिया है। दिल्ली, श्रीलंका, एशिया। अब क्या करना है, इन्हीं शब्दों पे विचार करना है Venn diagram में। बस अगर इन शब्दों के बारे में जानकारी है तो आंसर है, नहीं है तो आंसर नहीं है। तो जानकारी कैसे होगी? जब आप पढ़ेंगे तो जानकारी आपको मिलेगी। ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए, आराम से होगी। ठीक है, देखिए दिल्ली, श्रीलंका, एशिया। अब आप सोच रहे होंगे दिल्ली, दिल्ली का तो नाम आप सारे बच्चे सुने होंगे, दिल्ली सुने होंगे, बहुत से ऐसे लोग होंगे जो दिल्ली में से होंगे। श्रीलंका, श्रीलंका आप लोग देखे होंगे क्रिकेट टीम में, क्रिकेट के जो आते हैं वहां से खिलाड़ी श्रीलंका से, तो श्रीलंका का भी नाम सुने होंगे। ठीक है, एशिया, एशिया महाद्वीप का भी नाम सुने होंगे, एशिया।
एशिया जो महाद्वीप है इसके अंतर्गत बहुत सारे देश आते हैं, ठीक है, बहुत से देश आते हैं, जैसे अपना भारत हो गया, श्रीलंका हो गया, ये सब एशिया के अंतर्गत आते हैं। लगभग हमें लगता है 48 कंट्री है, ठीक है, 48 लगभग देश है। आ, किसके अंतर्गत? एशिया महाद्वीप के अंतर्गत। तो एशिया के अंतर्गत क्या होगा? श्रीलंका हो जाएगा। एशिया के अंदर क्या हो जाएगा? दिल्ली। दिल्ली क्या है? भारत की राजधानी है, भारत में है, यानी एशिया में है, समझ रहे हैं? तो इसको कैसे प्रदर्शित करेंगे Venn डायग्राम से? इसको Venn डायग्राम से प्रदर्शित करेंगे, एक बनाएंगे एशिया का सर्कल, इसके अंतर्गत होगा दिल्ली और ये आपका हो जाएगा श्रीलंका, ठीक है, दिल्ली श्रीलंका। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए, जानकारी अगर आपको पता है, इसके बारे में जानकारी है तो आंसर देंगे, नहीं है तो नहीं देंगे। जानकारी कैसे होगी? वो आपके पढ़ाई से बढ़ेगी जानकारी, इसलिए पढ़िए, मेहनत करते रहिए, कोशिश करिए आपका ज्यादा से ज्यादा समय पढ़ाई में लगे। पढ़ाई से ही सिलेक्शन होना है, आप सभी को पता है, इसलिए पढ़िए, मेहनत करते रहिए। चलिए नेक्स्ट देखेंगे question number seven. Question number seven जो आपके सामने है यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा, बहुत बार पूछा गया है यह क्वेश्चन। क्वेश्चन है, वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। पति, पत्नी और परिवार। पति, पत्नी और परिवार। पति पत्नी समझ रहे हैं, पति पत्नी तो सारे लोग समझ रहे होंगे ना, हाँ, हस्बैंड वाइफ, ठीक है, पति पत्नी। परिवार समझ रहे हैं, परिवार किसे कहा जाता है? परिवार, परिवार के अंतर्गत पति पत्नी, बच्चा, दादा दादी, भाई बहन, ये सब क्या है? परिवार के नहीं बोला जाता है मेरे परिवार के सदस्य हैं लोग। अगर बोला जाए कि आपके परिवार में कितने सदस्य हैं तो आप बोलेंगे कि अपने जोड़ेंगे, हम लोग चार पांच भाई हैं, दो तीन बहन हो गए, ऐसे आप लोग जोड़ेंगे। फिर उसके बाद से मम्मी पापा दादा दादी, फिर आपका अगर शादी हो गया या बड़े भाई का शादी हो गया, उनकी वाइफ, उनका बेटा, ये सब क्या है? परिवार के सदस्य हैं। यही तो होता है ना परिवार। तो परिवार के अंतर्गत क्या होंगे? पति और पत्नी परिवार के अंतर्गत ही तो आएंगे, ये परिवार के सदस्य हैं। तो परिवार के अंतर्गत क्या होगी? पत्नी हो जाएगी। परिवार के अंतर्गत क्या हो जाएंगे? पति हो जाएंगे। और पति और पत्नी में कोई आपस में संबंध है? पति पत्नी, पति पति मतलब पुरुष, पत्नी मतलब महिला, और ये दोनों अलग अलग चीजें हैं, ये एक चीजें नहीं है। अगर महिला और पत्नी की बात करें तो महिला के अंतर्गत पत्नी आ जाएगी, लेकिन पति पत्नी की हम बात कर रहे हैं तो पति पत्नी अलग अलग चीजें हैं। पति मतलब पुरुष, जो जो पुरुष होगा उसे पति बोलेंगे, जो महिला होगी मतलब जिनकी शादी हुई है, नहीं कि सारे पुरुष को पति बोल देंगे, सारे महिला को पत्नी, ऐसा नहीं सोचना है, ठीक है। आपको ऐसे देखना है। देखिए एक सर्कल बनाएंगे किसका? परिवार का। परिवार के अंतर्गत क्या हो गया? पति, और पत्नी क्या हो गई? अलग, मतलब पति पत्नी दोनों अलग अलग चीजें हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो गया? ऐसा ही हो गया, ठीक है। इसको ऐसे प्रदर्शित करेंगे। और ये क्वेश्चन एक बार नहीं, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है।
पति पत्नी परिवार, ये क्वेश्चन हमेशा देखने को मिलता है। अब आराम से आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलने से पहले एक बात और बता दें, अगर आप लोग सारे बच्चे अभी तक SSC MAKER के ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिए। ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस चल रही हैं, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। आप लोगों को बताना चाहेंगे SSC MAKER ऐप पे अभी हाल ही में आप लोगों के लिए एक बैच स्टार्ट किया गया है। आप लोगों को बताना चाहेंगे यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2023 को ध्यान में रखते हुए SSC MAKER ऐप पे हम लोग चला रहे हैं सिपाही बैच। 100% सिलेक्शन के लिए बैच चल रहा है। इस बैच में आपकी सारी की सारी क्लासेस एकदम बेसिक से जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है। आप किसी भी सब्जेक्ट में कितना हो वीक है, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। सिपाही बैच से जुड़िए, पढ़िए और अपने सिलेक्शन को 100% सुनिश्चित करिए। इस बैच में आपकी सारी क्लासेस लाइव चल रही हैं, क्लास नोट्स भी आपको पीडीएफ रूप में दिया जा रहा है। एक्सपर्ट फैकल्टी है, जो भी टीचर पढ़ा रहे हैं वो अपने सब्जेक्ट के एक्सपर्ट है, जो पिछले कई सालों से सिलेक्शन देते आ रहे हैं वो इस बैच में पढ़ा रहे हैं। आपका डाउट सेशन भी होगा, ठीक है। तो सारे बच्चे जुड़े, क्लास को ज्वाइन करें और मन लगा के तैयारी करें और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करें। बैच की फी बहुत ही कम रखी गई है, जैसा कि आप सभी को पता है SSC MAKER ऐप पे जो भी हम लोग क्लासेस चलाते हैं बैच की फी मिनिमम रखते हैं ताकि गरीब से गरीब बच्चा भी पढ़ सके, फी को अफोर्ड कर सके और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित कर सके। इस उम्मीद के साथ हम लोग पढ़ा रहे हैं और आप लोग पढ़ रहे हैं। देखिएगा बैच की जो फी है दो सौ निन्यानवे, ऑफर हम आप लोगों को बता दें 10 अगस्त तक है। कब तक है? 10 अगस्त तक है। वैधता आप लोगों की डिमांड पे बढ़ाई गई है, तो सारे बच्चे जुड़ जाएंगे। बैच से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो आप दिए गए नंबर पे कॉल करके बात कर सकते हैं। नंबर आप देख सकते हैं, नंबर यहां पे आप देखेंगे सारे बच्चे, तो seven zero eight zero one zero eight triple five SSC maker customer care का नंबर है, इस पे कॉल करके बात कर सकते हैं। साथ ही हम आप लोगों को बता दें Delhi Police कांस्टेबल एग्जाम के लिए राजधानी बैच चल रहा है, जैसे यूपी पुलिस के लिए चल रहा है वैसे ही इसमें भी सारी क्लासेस लाइव चल रही है, बेसिक से चल रही है, जीरो लेवल चल रही है, चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है, ठीक है। इस बैच की जो दोस्तों फी है वो भी मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए, ऑफर जो है वो भी दस अगस्त तक है, ठीक है। तो सारे बच्चे जुड़े, मन लगा के पढ़े और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करें। और आगे हम आप लोगों को बता दें एसएससी सीपीएसआई के लिए शक्ति बैच चलाया जा रहा है एकदम बेसिक से, और एमटीएस के लिए एसएससी एमटीएस के लिए मुक्ति बैच चल रहा है। तो जुड़ के क्लासेस को कंटिन्यू करिए। चलिए आगे देखेंगे question number eight. Question number eight जो आपके सामने है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए। वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। संचार, टेलीफोन, पत्र। संचार समझ रहे हैं ना? संचार, संचार क्या होता है? टेलीफोन क्या होता है? पत्र क्या होता है? संचार, जैसे कि कम्युनिकेशन नहीं किया जाता है, बात किया जाता है, जिससे जिससे अपनी बात एक दूसरे के पास पहुंचाई गई, दूसरे की बात यहां पहुंचाई गई, समझ रहे हैं? तो ये देखेंगे टेलीफोन का भी तो काम वही है, हेलो माता जी कैसी हैं? माता जी बोली आप कैसे हैं? ठीक है ठीक है। ये होता है ना, पत्र, टेलीफोन के पहले पत्र का जमाना था, इधर से पत्र लिख के भेजे, हम सब कुशल पूर्वक हैं, उम्मीद करते हैं आप लोग भी अच्छे होंगे और आपके पत्र का बहुत जल्द इंतजार रहेगा, ठीक है। आप लोग कहीं मान लीजिए अगर टेलीफोन नहीं देता, नौकरी करते तो ऐसे पत्र भेजते, तो उधर से भी पत्र आता, सब लोग अच्छे हैं, गांव में भी ठीक है, गांव में इधर थोड़ा छोटा मोटा कोई बवाल हुआ तो वो भी बता देंगे, आपका भी मन खुश हो गया और दुखी भी हो सकता है क्योंकि जैसी आपकी हो रही। तो उसमें दुख की बात पहले पत्र में नहीं की जाती थी। पत्र में क्या होता था, खुशी की ही बात की जाती थी, सब लोग मस्त हैं, अच्छे से हैं, आप वहां अच्छे से रहिए, ऐसे। अभी तो टेलीफोन आ गया, यहाँ तो सब कुछ बात चल रहा है, फलाने क्या क्या हुआ, ढिमकाने क्या क्या हुआ, ये तो सब तो चल रहा है। लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो अब यहाँ क्वेश्चन पे आते हैं, उधर नहीं घुसेंगे। देखिए संचार, संचार का ही माध्यम है टेलीफोन, और पत्र भी जो है वो संचार का ही माध्यम, ठीक है। पत्र अभी नहीं यूज में है, लेकिन ये माध्यम है, माध्यम था, ठीक है, माध्यम था। अभी भी कई जगह पत्र आता है जाता है, ठीक है, हाँ बहुत जगह। लेकिन यहाँ पे आपको क्या करना है, Venn डायग्राम बनाना है। तो संचार के अंतर्गत टेलीफोन, संचार के अंतर्गत पत्र, ठीक है। अब देखिए टेलीफोन पत्र का आपस में कोई संबंध है नहीं, तो इसको Venn डायग्राम से कैसे प्रदर्शित करेंगे? एक सर्कल बनाएंगे संचार का, इसके अंतर्गत होगा टेलीफोन और इसी के अंतर्गत होगा पत्र, और पत्र टेलीफोन अलग अलग चीजें हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर ए। समझ में आया? क्लियर है? आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखेंगे। अब आगे देखिएगा question number nine. Question number nine जो आपके सामने है ये भी क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। वह आरेख चुनिए जो दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। वृत्त, त्रिभुज और चतुर्भुज। अब देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वृत्त, त्रिभुज, चतुर्भुज। अगर आपको पता नहीं है वृत्त किसे कहा जाता है, त्रिभुज किसे कहा जाता है, चतुर्भुज कहा जा, किसे कहा जाता है, तो आप आंसर नहीं दे पाएंगे। अगर पता है तो आंसर देंगे। अब आप लोग कह रहे होंगे कि सर रेखा गणित तो पढ़े हैं हम, हमें पता है। पता है तो देखिए वृत्त क्या होता है, सर्कल, इसे वृत्त बोलेंगे। त्रिभुज किसे बोलेंगे, तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति कैसी भी हो, तीन भुजा से अगर घिर गई, एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा। चतुर्भुज किसे बोलेंगे, चतुर्भुज चार भुजा जिसमें हो जाए, चार भुजा जिसमें हो जाए, एक दो तीन चार, ये चतुर्भुज हो गया। तो देखा जाए तो इनका आपस में कोई संबंध है बच्चों, आप बताइए इनका आपस में कोई संबंध है? ऐसा दिख रहा है कि चतुर्भुज त्रिभुज हो गया या वृत्त चतुर्भुज हो गया या त्रिभुज हो गया? नहीं, वृत्त अलग चीज है, देखिए त्रिभुज अलग चीज है, चतुर्भुज अलग चीज है। वृत्त सर्कल एक गोला, गोले की तरह है ना, गोला नहीं बोलेंगे उसे, सर्कल बोलेंगे, ठीक है। हाँ, तो ये हो गया क्या है, टू डी फिगर है, ये वृत्त हो गया, ये त्रिभुज हो गया, चतुर्भुज। देख रहे हैं सारे क्या है, अलग अलग चीजें। तो अलग अलग है तो इसको Venn डायग्राम से कैसे प्रदर्शित करेंगे? वृत्त अलग होगा, देखिएगा वृत्त अलग होगा, त्रिभुज अलग होगा, चतुर्भुज अलग। अभी मत बोलिएगा कि सर सारे को तो वृत्त बना दिए, नहीं वृत्त नहीं, ये हम Venn डायग्राम बनाए हैं, ठीक है, ये डायग्राम बनाए प्रदर्शित किए, इसलिए अलग अलग आंसर होगा। क्लियर है? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी इसका आंसर हो जाएगा।
उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखेंगे, आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस जो आपके सामने है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। याद रखिएगा, संवेदी अंग से संबंधित हमेशा क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। कोई भी एग्जाम देंगे आपको दिखेगा जरूर, प्रीवियस ईयर पेपर उठाएंगे तो एक क्वेश्चन जरूर दिख जाएगा। देखिए बोल रहा है वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। आंख, कान, संवेदी अंग। अब आप लोग परिचित होंगे इन शब्दों से, सभी शब्दों से आप लोग क्या होंगे, आंख से, कान से और संवेदी अंग से, इनसे परिचित है कि नहीं है? बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो सोच रहे होंगे सर आंख कान तो समझ रहे हैं, संवेदी अंग नहीं समझ रहे हैं, संवेदी अंग किसे कहा जाता है? बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो नहीं समझ रहे होंगे। नहीं समझ रहे हैं तो यही चीजें समझना है, नहीं समझ रहे हैं तो आंसर गलत दे देंगे आप। संवेदी अंग शरीर में क्या होते हैं? पांच संवेदी अंग है, ठीक है। कौन कौन से संवेदी अंग है? देखिए लिख देते हैं, संवेदी अंग। क्या? संवेदी अंग, ध्यान दीजिए, संवेदी अंग। संवेदी अंग किसे कहा जाता है? देखिएगा, संवेदी अंग के अंतर्गत आएगा आंख, कान, नाक, आंख कान नाक हो गया, फिर उसके बाद से जीभ, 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 उसके बाद आएगा त्वचा, ठीक है। ये संवेदी अंग के अंतर्गत आते हैं। क्या आएगा? आंख, देखिए आंख, आंख देख ही रहे, कान, नाक, जीभ, जीभ, उसके बाद से त्वचा, ठीक है। तो ये संवेदी अंग, तो आप बोलेंगे संवेदी अंग के अंतर्गत आंख भी आ गया, कान भी आ गया, और आंख कान का काम अलग अलग है, दोनों एक चीजें नहीं है। आंख का काम है देखना, कान का काम है कान का सुनना, नाक का सूंघना, सांस लेना, समझ रहे हैं, जीभ स्वाद चखना, बोलने में भी सहायता करता है, ठीक है, त्वचा महसूस करना। देखिए तो ये जब हम इसको Venn diagram से अगर प्रदर्शित करें तो एक होगा संवेदी अंग का सर्कल, किसका बनाएंगे बताइए बच्चों? देखिएगा संवेदी अंग हो गया, ये हो गया क्या आंख, और ये हो गया कान, मतलब अलग अलग, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए, अगर पता है तो आंसर देंगे, नहीं पता है तो आंसर आप नहीं दे पाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह भी क्या है, बहुत महत्वपूर्ण है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बहुत बार बच्चे गलत आंसर दे देते हैं, समझ ही नहीं पाते हैं क्या बोल रहे हैं। वही चीज कह रहे हैं, वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। सेब, फल, गाजर। सेब तो आप सबने खाया होगा, ठीक है, गाजर भी आप लोगों ने खाए हैं, फल भी खाए हैं। अब बोलेंगे फल तो खाए हैं, मैं बोलूं सर आप लोग फल खाइए तो फल खाएंगे, तो बोलेंगे कि सर फल, हाँ फल के अंतर्गत आपके दिमाग में आएगा सेब फल होता है, आम फल होता है, ठीक है, अनार हो गया, अमरूद हो गया, ये सब फल है। बोले मैं कि बोले हैं सर फल खाने के लिए, कहीं जाकर बोलेंगे फल दे दो, तो बोलेगा फल तो देंगे, क्या चाहिए फल में?
ये नहीं कि फल दे दे तो बोलेगा सेब लेंगे, आम लेंगे, अमरूद लेंगे, क्या लेंगे? फल चाहिए तो बताइए, केला लेंगे, क्या लेंगे, संतरा लेंगे, मौसमी लेंगे, फल है ना। तो आप दे बोलेंगे कि अच्छा फल, तो यानी सेब क्या है? फल है, फल के अंतर्गत। बहुत से बच्चे ये सोचते हैं ना कि गाजर, गाजर फल है, गाजर बच्चों फल नहीं है। अब ये आपको पता करना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि गाजर किसके अंतर्गत आता है। तो गाजर सब्जी के अंतर्गत आता है, फल के अंतर्गत नहीं आता है। गाजर फल के अंतर्गत होगा नहीं, सेब फल के अंतर्गत आता है, गाजर नहीं। सेब और गाजर में कोई संबंध है? सेब अलग चीज है, गाजर अलग चीज है। तो इसको Venn डायग्राम से कैसे प्रदर्शित करेंगे? देखिए एक सर्कल हम बनाएंगे फल का, इसके अंदर होगा सेब, सभी सेब फल होते हैं, गाजर अलग होगा, यानी Venn डायग्राम इसका इस टाइप से बनेगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, question number twelve. Question number twelve देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। शिशु, नर और पिता। शिशु, नर और पिता। आप लोग शिशु से परिचित होंगे, नर से परिचित होंगे, पिता से भी परिचित होंगे। बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो शिशु और नर के बारे में जानकारी उनको नहीं होगी। शिशु किसे कहा जाता है, नर किसे कहा जाता है। शिशु समझ रहे हैं, छोटे बच्चे को शिशु बोला जाता है। अब शिशु का मतलब क्या, पुरुष या महिला? शिशु उसे बोला जाता है जिसका लिंग क्लियर नहीं है। शिशु में पुरुष भी आ सकता है, महिला भी, यानी बेटा भी बेटी भी। छोटा बच्चा जो होता है ना, जन्म लेता है तो आप लोग देखे होंगे हॉस्पिटल पे रहता है कि आ, शिशु को ये ड्रॉप पिलाए वो ड्रॉप पिलाए, ऐसा रहता है ना, शिशु की ऐसे देखभाल करे। तो वहां ये नहीं बोला जाता है कि बेटे की देखभाल करे बेटी की देखभाल करे, नहीं। जो छोटा बच्चा है ना, जिसकी उम्र बहुत कम है, अभी जन्म लिया एक दो महीने का है, तो उसे शिशु ही बोला जाता है। ठीक है, तो इसको प्रदर्शित कैसे करेंगे? पिता नर, नर नर किसे कहा जाता है? नर मादा आप लोग सुने होंगे, नर पुरुष को कहा जाता है। किसको? नर पुरुष को, मादा महिला को बोला जाता है। ठीक है, नर पुरुष, मादा महिला। याद करने का तरीका देखिएगा, म से मादा, म से महिला, नर पुरुष, नर पुरुष, समझ रहे हैं? ऐसे आप प्रदर्शित करेंगे तो देखेंगे नर में क्या है, र है, पुरुष में रू र, समझ रहे हैं? मादा महिला, म से मादा, म से महिला, एक पता चल गया ना, कनेक्ट हो गया, तो ऐसे आपको याद भी रहेगा। मां से मादा, ठीक है, मां से क्या होता है, मां से ही तो स्टार्ट होता है मादा, मां से महिला, नर जो है नर पुरुष, नर नर र र पुरुष र, समझ रहे, ऐसे कनेक्ट करेंगे तो याद हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए शिशु पिता, अब देखिए आ, जो आ, पुरुष होगा वो पिता, यानी कहने का मतलब है सारे पुरुष पिता नहीं है, ऐसा नहीं, एक सर्कल बनाएंगे नर का और इसके अंतर्गत पिता, जितने भी पिता है ये नर है, यानी कि पुरुष है। क्या है? पुरुष है। अब देखिए उसके बाद आ रहा है क्या, शिशु, ये पुरुष के अंतर्गत पिताजी रख दिए। शिशु, शिशु क्या होता है?
महिला होगा या पुरुष होगा, उसका लिंक क्लियर नहीं है। उसमें कुछ शिशु पुरुष भी होंगे, कुछ शिशु महिला भी होंगे। अगर मैं बोल दूं यहां पे पचास शिशु हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि पचासों के पचासों लड़कियां हैं, पचासों के पचास लड़के हैं, ऐसा नहीं। कुछ उसमें लड़के होंगे, कुछ उसमें लड़कियां होंगी, मतलब कुछ मेल कुछ फीमेल, समझ रहे हैं? ऐसे अगर हम प्रदर्शित करें तो यानी पुरुष का कुछ हिस्सा क्या होगा, शिशु के अंतर्गत जाएगा। शिशु में कुछ शिशु पुरुष, कुछ शिशु महिला, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, इस टाइप से देखिए तो किस ऑप्शन में बन रहा है, ऑप्शन नंबर सी में बन रहा है। यानी कहने का मतलब है आ, नर के अंतर्गत पिता और कुछ नर क्या होंगे, शिशु। इसको ऐसे प्रदर्शित करेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह भी काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। वह एक सुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। मसाले, जीरा, भोजन। अब तो इतना कर लिए आप पूरे एक्सपर्ट हो गए होंगे। अब बोलेंगे भोजन, भोजन, भोजन के अंतर्गत ही सब्जी वब्जी आता है। सब्जी किसके अंतर्गत, सब्जी या रोटी सब्जी, ये सब क्या है, भोजन के अंतर्गत ही तो आता है। तो भोजन के अंतर्गत क्या होगा, मसाला, और मसाला के अंतर्गत जीरा। कहने का मतलब है जीरा, जीरा मरीच से तो परिचित होंगे, मसाले का बेस, बेसिक चीज जीरा मरीच ही बोला जाता है, नहीं ये कुछ जीरा मरीच डाल के सब्जी बना दो, ये बात सुने होंगे। तो ऐसे ही भोजन, भोजन के अंतर्गत मसाले, मसाले के अंदर जीरा, यानी Venn डायग्राम हो गया सी। क्या हो गया, Venn डायग्राम हो गया सी सही, ठीक है। चलिए अब आगे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन देख ले। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चौदह, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया। वह एक चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। पिता, चाचा, चाची, पिता, चाचा, चाची। अब बताइए चाचा चाची, देखा जाए पिता चाचा ये दोनों पुरुष ही हैं, चाची महिला है जो कि इनसे अलग हो जाएंगी। क्या पिता चाचा होते हैं? मान लीजिए आपके पिताजी हैं तो वो चाचा है, क्या किसी के चाचा हैं? तो आप देख रहे होंगे गांव में आ रहे होंगे आपके पिताजी का नाम लेके ऐसे बोल रहे होंगे चाचा कहाँ है, ठीक है। या आपके चाचा हैं वो किसी के पिता भी हो सकते हैं, ठीक है। कहने का मतलब है इसको हम अगर वेन वेन डायग्राम से प्रदर्शित करें तो पिता, कुछ पिता क्या होते हैं, चाचा होते हैं, कुछ चाचा पिता होते हैं, ठीक है। ऐसे अब चाची की अगर हम बात कर ले, क्या कर ले, ध्यान दीजिएगा, अगर हम ध्यान दीजिएगा चाची की बात कर ले, चाची की बात कर ले, ध्यान दीजिएगा चाची की बात कर ले, तो इसका Venn डायग्राम क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है इसमें Venn डायग्राम में। चलिए देखते हैं इनमें से क्या कोई हो सकता है। आप पिता के अंतर्गत चाचा, सारे पिता चाचा हो जाए या चाची अलग हो जाए। चलिए एक बार इस क्वेश्चन को हम वेरीफाई करते हैं, क्या हो सकता है डायग्राम में कुछ और मिस्टेक भी हो, कोई नहीं, एक बार हम इसे आ, कोशिश करते हैं देखने का। आ, हाँ देखिए इसको आप लोग क्या करिएगा ना, इसमें कोई एक ऑप्शन ऐसे बना लीजिए, क्योंकि ये गलत है, इसमें ऐसा नहीं छपा है। तो आप लोग क्या कर लीजिए बच्चों, इसमें एक डायग्राम ना ऐसे कर लीजिए, बता देते हैं। एक डायग्राम को जैसे बनाए है ना ऐसे प्रदर्शित करिए, क्योंकि जो बनाया गया है ना वो सत्य है, ठीक है। चलिए यहाँ पे आप लोग क्या कर लीजिएगा, बता देते हैं, आप एक डायग्राम ऐसे कर लीजिए और ठीक है चाची को अलग कर लीजिए, और आंसर आप लोग किसे दीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी को। ऑप्शन नंबर किसे देंगे, बी को आंसर देंगे। उम्मीद करते हैं आप लोग इस क्वेश्चन को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है। हाँ क्या हो जाएगा, कुछ पिता चाचा, कुछ चाचा पिता, सभी क्या सभी जितने भी चाचा है पिता हो सकते हैं? नहीं, बहुत से ऐसे चाचा हैं गांव में, मेरे भी बहुत चाचा ऐसे लोग हैं जिनकी शादी नहीं हुई है, तो पिता कैसे हो गए, समझ रहे हैं, क्लियर है। अब आप बोलेंगे कि सभी पिता चाचा हो जाएंगे, क्या सभी पिताजी चाचा हो जाएंगे? नहीं, ये भी नहीं है, ठीक है। हाँ इसको भी ये नहीं कि चाचा के अंतर्गत प्रदर्शित करेंगे, यहां पे दोनों को एक दूसरे से संबंधित रखना है, यानी Venn डायग्राम इसका ये होगा। चलिए आगे देखिएगा, हाँ आगे देखिएगा, बहुत ज्यादा दिमाग लगाएंगे, खूब सोचेंगे समझेंगे तो क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाएंगे, फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे। बस सिंपल सी सोचना है, आंसर दे देना है। देखिए क्वेश्चन नंबर 15 जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, समझा रहे हैं। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिएगा क्वेश्चन बोल रहा है वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। कछुआ, स्तनपायी, उभयचर। कछुआ, स्तनपायी, उभयचर। अब बहुत से बच्चे होंगे जो स्तनपायी नहीं समझ रहे होंगे, उभयचर नहीं समझ रहे होंगे, ठीक है। उभयचर किसे कहा जाता है, कछुआ किसे कहा जाता है, स्तनपायी किसे कहा जाता है, उभयचर, एम्फीबियन, समझ रहे हैं? देखिए नहीं समझ रहे हैं तो आपको समझा रहे हैं, थोड़ा सा एक बार समझ जाएंगे फिर कभी भी आपका क्या होगा, आंसर गलत नहीं होगा। कछुआ, कछुआ से तो परिचित है। कछुआ जो है क्या ये स्तनपायी या उभयचर वर्ग के अंतर्गत आता है? नहीं, कछुआ जो है ना ये सरीसृप वर्ग के अंतर्गत आता है। किसके? सरीसृप वर्ग के अंतर्गत आता है, समझ रहे हैं। स्तनपायी किसे कहा जाता है? स्तनपायी, स्तनपायी, स्तनपायी शब्द से आप लोग परिचित होंगे, नहीं है तो बता रहे हैं। स्तनपायी वो वो उसके अंतर्गत आएंगे, स्तनपायी के अंतर्गत, जो अपने स्तन से दूध पिलाते हैं बच्चों को, ठीक है, समझ रहे हैं, स्तनपायी, ठीक है। आ, जैसे स्तनपायी में बोल दूं बंदर, बंदर क्या है? स्तनपायी है, ठीक है, बच्चों को दूध पिलाते हैं। उभयचर, उभयचर, उभयचर के अंतर्गत जो पानी में भी रह ले, जमीन पे भी रह ले, उभयचर, जैसे मेंढक, मेंढक जो ऑप्शन है, मेंढक को देखे होंगे पानी में भी तैरता है, पानी के अंदर भी घुस जाता है, जमीन पे भी रहता है, तो मेंढक उभयचर के अंतर्गत आएगा। तो अगर हम इसको Venn डायग्राम से प्रदर्शित करें तो कैसे करेंगे? देखिए कछुआ अलग चीज है, स्तनपायी अलग चीज है, उभयचर अलग चीज है। Venn डायग्राम हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। और वेन डायग्राम के कैसा वो क्वेश्चन आएगा, अगर शब्दों के बारे में जानकारी है तो आंसर आप बड़े आराम से देंगे, नहीं है तो नहीं दे पाएंगे। तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा मेहनत करिए, शब्दों को नॉलेज बढ़ाइए, शब्दों का ज्ञान बढ़ाइए। शब्दों की ज्ञान आपके पास कैसे होगी, शब्दों की जानकारी कैसे होगी, वो होगी पढ़ाई से। इसलिए पढ़िए, जरूरी नहीं है कि सिर्फ आप Venn डायग्राम पढ़ेंगे तो शब्दों को, कोई भी चीज पढ़ रहे हैं आप, पढ़ रहे हैं चीजें, ये मान लीजिए अगर आपने बायो पढ़ा होता तो इन सब के बारे में पता होता तो आंसर दे लेते। तो इसलिए शब्दों के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी रखिए, इसलिए ज्यादा से ज्यादा पढ़िए, और जितने ज्यादा पढ़ेंगे उतने जल्दी आपकी सिलेक्शन होगी। तो इसलिए मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, डेली क्लासेस को ज्वाइन करिए। और सारे बच्चे ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिए, ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस चल रही है, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। ऐप पे SSC MAKER के ऐप पे UP police, Bihar police, Delhi police, ठीक है, SSC, CGL, CPO, CHSL, MTS, railway, अन्य सभी एग्जामों के लिए क्लासेस शेड्यूल्ड हैं, ठीक है, क्लासेस चल रही हैं। आप एक बार ऐप को डाउनलोड करके देखिए और इस क्लास की पीडीएफ भी आपको ऐप पे मिल जाएगी। तो ऐप से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए और डेली आप लोग क्लासेस को ज्वाइन करिए, मन लगा के पढ़िए। उम्मीद करते हैं आज की क्लास आप लोगों को बहुत ही अच्छी लगी होगी। इस क्लास को हम यहीं तक रख रहे हैं, ठीक है, बोलेंगे तो Venn डायग्राम में और भी हम आप लोगों के लिए क्वेश्चन करा देंगे, लेकिन इतना करा चुके हैं कि आप लोगों के प्रश्न आराम से बन जाएंगे। तो एक बार नीचे आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए आज की ये जो क्लास है आप लोगों को कैसा लगा है और कितने क्वेश्चन आप लोगों ने अपने मन से सॉल्व किया है। मतलब ऐसा भी होगा जिसको आप लोगों ने सोचा होगा कि इसका तो आंसर हम दे ही लेंगे, दे ही लेंगे, दे ही लेंगे, ऐसा सोचे होंगे, तो कमेंट करके जरूर बताइए। क्लास अच्छी लगी है तो ऐसे ही हम आप लोगों के लिए एक एक चैप्टर करके reasoning में भी कंप्लीट करेंगे, मैथ्स में भी आप लोगों के लिए चैप्टर वाइज क्लासेस हम आप लोगों को बीच बीच में प्रोवाइड कर ही रहे हैं, ठीक है। बस आप लोग मेहनत से पढ़िए, मन लगा के तैयारी करिए, SSC MAKER ऐप को डाउनलोड कर लीजिए सारे बच्चे और डेली क्लास को ज्वाइन करिए। कोई मन में डाउट है, प्रश्न है, कुछ आपको हमसे पूछना है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे SSC MAKER सर्च करके फॉलो करके जुड़ जाइए, ठीक है। तो आज की क्लास को बच्चों यहीं तक रखते हैं, बाकी मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।